हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग Quadrilaterals में Properties Of Parallelogram के बेसिस पे एक थ्योरम को देखने वाले हैं। तो आइए देखते हैं इसका स्टेटमेंट क्या बोलता है। तो यहाँ बोल रहा है कि if in a quadrilateral each pair of opposite angles are equal then it is a parallelogram. यानी हमारे पास एक कोई Quadrilateral है जिसका अपोजिट एंगल्स क्या है, equal है क्वेश्चन के अनुसार, then उस Quadrilateral को हम लोग क्या बोल सकते हैं, तो Parallelogram बोल सकते हैं। इसका डेरिवेशन हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आइए इस कंडीशन के तहत सबसे पहले एक Quadrilateral को हम बनाते हैं। इसमें क्वेश्चन दिया हुआ कि अपोजिट साइड इसका क्या है, equal है, यानी यहाँ से Quadrilateral आपका ए बी सी डी हो जाएगा। तो एंगल ए जो है किसके equal, तो एंगल सी के, चूंकि अपोजिट एंगल है। वैसे ही एंगल बी जो है किसके equal है, तो एंगल डी के equal है। तो आइए ध्यान से देखिएगा, इसमें सबसे पहले हमको शो क्या करना है कि Parallelogram होगा। तो Parallelogram का डिफिनीशन क्या बोलता है कि किसी भी Quadrilateral का अपोजिट साइड अगर पैरेलल है तो उसको हम लोग Parallelogram बोल सकते हैं। तो हमको दिखाना होगा कि ए बी जो है डी सी के पैरेलल है, साथ ही साथ ए डी जो है बी सी के क्या है, पैरेलल है। इसके बाद आसानी से ही क्या हो जाएगा, एक Parallelogram हो जाएगा। तो आइए सबसे पहले यहाँ से हम कंसीडर करते हैं, लिखेंगे यहाँ से suppose A B C D is a quadrilateral in which angle A जो है किसके equal है, तो एंगल सी के, एंड एंगल बी जो है किसके equal है, तो एंगल डी के। यानी इस Quadrilateral का अपोजिट एंगल्स क्या है, equal है। अब यहाँ से हमको दिखाते हैं कि एक्चुअली में हमको प्रूफ क्या करना है। तो प्रूफ हमको करना है क्या कि A B C D is a parallelogram, यानी ए बी सी डी क्या होगा, एक Parallelogram होगा। तो आइए ध्यान से देखिएगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो हम जानते हैं कि किसी भी Quadrilateral में चारों इंटीरियर एंगल का जो सम होता है कितना होता है, तो 360 डिग्री होता है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं angle A plus angle B plus angle C plus angle D किसके equal हो जाएगा, तो 360 डिग्री के equal हो जाएगा। एक चीज़ आप जानते होइएगा पहले से कि अगर यहाँ पे कोई लाइन है और यहाँ एक ट्रांसवर्सल है, तो अगर मान लेते हैं कि दोनों जो है, ये दोनों को हम लोग कैसा एंगल बोलेंगे, तो कोई इंटीरियर एंगल, यानी कि कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल। तो अगर मान लेते हैं यहाँ एंगल 1 है और यहाँ पे एंगल 2 है, अगर हम दिखा देते हैं कि एंगल 1 और एंगल 2 दोनों का सम कितना है, 180 है, तो हम लोग जानेंगे इसको कि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल एग्जाम के कन्वर्स से क्या हो जाएगा, दोनों लाइन पैरेलल हो जाएगा। यानी वैसा नहीं बोलेंगे, सीधे ऐसा समझिए कि कोई इंटीरियर है 1 और 2, इन दोनों का सम कितना है 180, तो कन्वर्स से ही दोनों लाइन क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। तो वैसे ही अगर इसमें हम दिखा देते हैं कि एंगल ए और एंगल बी का सम 180 है, तो कन्वर्स से ए डी जो है बी सी के पैरेलल हो जाएगा। अगर फिर हम दिखा देते हैं एंगल ए और एंगल डी का सम भी 180 है, तो ए बी किसके पैरेलल हो जाएगा, डी सी के, और उसके बाद हमारा प्रूफ आसानी से हो जाता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे angle A plus angle B plus C जो दिख रहा है ना सी, तो क्वेश्चन में दिया हुआ कि सी किसके equal है, ए के equal है, तो सी के जगह हम क्या डाल देंगे, ए। फिर डी जो है किसके equal है, बी, तो डी के जगह क्या डाल देंगे, बी। equal कितना हो जाएगा, तो 360 हो जाएगा। यहाँ आप दिखा देंगे कि सिंस एंगल ए जो है किसके equal है, एंगल सी के, एंड एंगल बी जो है किसके equal है, तो एंगल डी के क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं तो एंगल ए, एंगल ए दो बार हो गया तो two angle A two common, वैसे ही एंगल बी भी दो बार तो यहाँ से भी टू कॉमन हो जाएगा, equal क्या हो जाएगा तो 360 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि angle A plus angle B two जाके उधर डिवाइड कर देगा तो किसके equal हो जाएगा 180। तो देख रहे हैं कि एंगल ए और एंगल बी जो है दोनों को इंटीरियर एंगल है और इसका सम कितना है तो 180 डिग्री है। तो इसके तहत हम लोग लिख सकते हैं, यानी आप ऐसा समझिए कि ए डी और बी सी दो लाइन है तो ये ट्रांसवर्सल हो गया, तो ये दोनों को इंटीरियर एंगल हो गया, इसका सम 180। तो कन्वर्स है ए डी किसके पैरेलल हो जाएगा, बी सी के पैरेलल हो जाएगा। तो लिखेंगे therefore A D parallel to क्या हो जाएगा बी सी। अब यहाँ से फिर से एक बार ध्यान दीजिएगा, अभी जस्ट दिखाएं कि एंगल ए और एंगल बी इन दोनों का सम कितना है 180। तो आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से लिख सकते हैं angle A plus angle B किसके equal है तो डी के, तो बी के जगह हम चाहें तो डी भी लिख सकते हैं। तो एंगल ए और एंगल डी का सम भी क्या हो जाएगा तो 180 हो जाएगा। यहाँ दिखा देंगे कि एंगल बी किसके equal है डी के। तो यहाँ से भी हम लिख सकते हैं कि ए और डी दोनों का सम 180 हो गया, तो समझिए दो लाइन है और ये आपका ट्रांसवर्सल है, तो को इंटीरियर एंगल है और इसका सम 180, तो कन्वर्स है ए बी जो है डी सी के क्या हो जाएगा पैरेलल हो जाएगा। ए बी जो है ए बी ये आपके डी सी के क्या हो जाएगा पैरेलल हो जाएगा, ए बी डी सी के पैरेलल। तो अब लिखेंगे फाइनली कि सिंस ए बी जो है डी सी के पैरेलल हो गया एंड यहाँ से हम लोग को क्या मिला कि ए डी जो है बी सी के भी पैरेलल है, यानी इस Quadrilateral का अपोजिट साइड क्या हो गया पैरेलल हो गया। तो फाइनली हम लोग बोल सकते हैं कि hence A B C D is a क्या हो जाएगा तो एक Parallelogram हो जाएगा। यही हमको प्रूव करना है। तो हम लोगों ने इस वीडियो में क्या देखा कि अगर किसी भी Quadrilateral का अपोजिट एंगल equal है तो उस Quadrilateral को हम लोग क्या बोलेंगे Parallelogram बोलेंगे। विथ डेरिवेशन हम लोगों ने इस कंसेप्ट को इस वीडियो में देखा। आशा करते हैं आपके लिए यूजफुल होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.